Good morning students, today we will do exercise 4B इसके लिए आपको divisibility rules आने चाहिए आप 2 की divisibility कैसे चेक करोगे? A number is divisible by 2 if its 1's place is either 0 or multiple of 2 that is 2468 कोई भी number 2 से divisible तब होगा जब उसकी last digit even number होगे यानि 02468 Divisibility by 3 कैसे चेक करोगे? कोई भी number 3 से divisible तब होगा जब उन सब digits को add करके वो 3 का multiple आए जैसे example में आपको दे रखा है 7, 9, 8, 5, 1 ये divisible है 3 से क्योंकि अगर हम इसको add करेंगे 7 plus 9 plus 8 plus 5 plus 1 is equal to 30 33 की table में आता है तो ये 3 से divisible है 4 का divisibility rule कैसे चेक करते है? अगर last की 2 digits 4 से divide हो रही है तो तो वो 4 से divisible है अदरवाइस नहीं है अब जैसे देर के 8, 8, 3, 1, 2 last 2 digits यानि 12, 12, 4 से divisible है तो ये 4 से divisible होगा divisibility by 5, कोई भी number 5 से divisible तब होगा जब उसकी last digit या तो 0 हो या फिर 5 10 की divisibility कैसे चेक करते है? 10 की divisibility चेक करने के लिए last digit अगर 0 है तो वो number 10 से divisible होगा अदरवाइस नहीं तो जैसे हमें question दे रहे है exercise 4 भी 140, 140 by 2 2 की divisibility कैसे चेक करते है? last में even number होना चाहिए 0, 2, 4, 6, 8 last में 0 है तो ये 2 से divide होगा divisible है by 3 3 की कैसे चेक करेंगे? मैंने बताया कि सभी numbers को add करना होता है 1 plus 4 plus 0 1 और 4 5 होता है तो ये 3 से divisible नहीं है क्योंकि 5 3 की table में नहीं आता 5 की कैसे चेक करते है? last में 0 होना चाहिए 5 last digit हमारी 0 है तो ये 5 से divisible है 10 में भी last में 0 होतो divisible होगा तो ये last में 0 है तो ये 10 से divisible है आगे दे रखे 3, 6, 5, 0 2 से divisible है क्योंकि last में 0 है 3, 3 और 6, 9, 9 और 5, 14 14 और 0, 14 इसका sum करके 14 आया तो वो 3 की table में नहीं आता वो 3 से divisible नहीं है 5 होगा और 10 भी होगा क्योंकि last में 0 आ रहा है अब आपको CED पार्ट फूद करना है अब question number 2 test weather the following numbers are divisible by 6 अब 6 की divisibility कैसे चेक करते है 6 की divisibility 2 से भी divide होना चाहिए और 3 से भी divide होना चाहिए 2 से भी divisible हो और 3 से भी तो तो होगा और मालो 2 से हो रहा है 3 से नहीं हो रहा तो 6 से भी नहीं होगा 6 की divisibility चेक करने के लिए दोनों का divisible होना जरूर यह जैसे 5 0 7 0 0 is divisible by 6 क्यों है because it is an even number and even so it is divisible by 2 क्योंकि 0 आ गया and sum of its digits 5 plus 0 plus 7 plus 0 plus 0 is equal to 12 तो 12 भी 3 से divide हो जाता है तो यह divisible है अब second part ने रहा है 5 6 5 2 3 5 6 5 2 3 divisible नहीं होगा 6 से क्यों? क्योंकि यह last में even number नहीं है इसकी last digit even number नहीं है तो यह 2 से divisible नहीं है तो फिर यह 6 से भी नहीं होगा अब next ने रहा है 1 2 4 6 0 यह 2 से तो divisible है लेकिन 3 से नहीं होगा क्योंकि इनको add करने पर हमारा number आएगा 13 जो 3 का multiple नहीं है 2 से हो रहा है 3 से नहीं हो रहा तो यह 6 से divisible divisible नहीं होगा क्योंकि मैंने बताया आप भी कि 6 से divisible होने के लिए दोनों conditions का fulfill होना जरूरी है 2 से भी divide होना जरूरी है और 3 से भी अब question number 3 test if the following numbers are divisible by 4 and 8 अब आपको 4 की divisibility चेक करने है और 8 की 4 की कैसे करते है जिसे हमें दे रहा है 13,408 4 की चेक करते है जो last की 2 digits है वो 4 से divisible होना चाहिए अब जैसे दे रहा है 0,8 0,8 तो 4 से divisible है 408 हम 8 की divisibility चेक करते है जो last की 3 digits है वो 8 से divide होनी जी 408 8 से divisible है तो फिर यो वाला number 8 से divisible है जैसे अब अगला दे रखा है 9,8,7,6,2,1,4 ये 4 से divisible नहीं है क्योंकि इसकी last 2 digits यानि 14 वो 4 से divisible नहीं है divisibility by 8 ये भी नहीं होगी divisible by 8 क्योंकि इसकी last 3 digits ने 214 वो 8 से divisible नहीं है 8 से divide नहीं होती इसलिए divisible नहीं है test which of the following numbers are divisible by 9 first बार दे रखे divisible by 9 64, 64 is not divisible by 9 इसकी भी 3 की तरह चेक करते है जितनी digits दे रखे उनको add करना है और फिर चेक करना है कि वो 9 की टेबल में आ रही है के नहीं अब 6 और पूर 10 होती है तो 10 9 से divide नहीं होती है 9 की टेबल में नहीं है तो 64 9 से divisible नहीं है अब divisibility by 11 11 में क्या करना है आपको some of the digits in the even place and some of the digits in the odd place और जैसे first digit है वो odd number है odd place पे है second even place पे है third odd place पे है fourth even place पे है अब हमें even की देखने है तो even first जो है वो odd place पे है three three तो odd place पे हो जाएगा six even place पे हो जाएगा फिर दुबारा six third number पे है यानि वो odd place पे जाएगा और fourth number पे three है वो even place पे आएगा six और three nine three और six nine अब difference between two sums nine minus nine is equal to zero zero तो 11 की table में divisible है तो ये 11 से divisible होगा अब next जे रखाया है eight four nine two seven इसका भी ऐसे ही करना है even places का sum eight odd में जाएगा fourth even में आएगा nine odd में जाएगा two even में आएगा seven odd में जाएगा इनको add करेंगे four or two six eight और nine seventeen और seven twenty four इनका difference करेंगे twenty four minus six eighteen eighteen eleven की table पे नहीं आता तो ये number 11 से divisible नहीं है अब next दे रखाया है divisible by two sorry twelve one six three two twelve की divisibility कैसे चेक करना है जो twelve का divisible number तब होगा अगर वो three से भी divisible हो और four से भी divisible हो अब हमें दे रखाये one six three two की divisible होगा twelve से क्यों? क्योंकि ये number three से भी divisible है और four से भी three की divisibility कैसे चेक करोगे? because one plus six plus three plus two is equal to twelve and twelve is divisible by three and one six three two is also divisible by four as its last two digits that is thirty two thirty two divisible है four से तो ये होगा अगर मालनों इन दोनों में से three से या four से ना होता तो ये फिट twelve से भी divisible ना होता अगर दोनों condition फुल्फिल करेगा three की और four की तो वो divisible होगा twelve से next question दे रखा है divisible by fifteen two eight zero eight अब two eight zero eight is not divisible by fifteen इसकी हम check fifteen की कैसे देख रेंगे three और five पे जाना चाहिए three five से फिटीन होता है न because three की कैसे चेक करेंगे सब को add करके add करने पर आएगा eighteen eighteen three से divisible होगा लेकिन ये five से divisible नहीं है क्योंकि last में ना तो zero है और ना ही five है अब question number five replace